हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए Cost Accounting यानी कि लागत लेखांकन के important questions, जो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस है, इसमें कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकते हैं, उसकी वीडियो लेकर के आई हूँ। इससे पहले मैंने जो उसी का यूनिट आउटपुट कॉस्टिंग फर्स्ट और सेकंड है और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग है, ठेका लागत है, इसके भी important questions आपको बताए हैं। आज की वीडियो में मैं आप लोग को process costing यानी कि जो प्रक्रिया लागत लेखांकन होता है उसके important questions बताऊंगी कि कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में आ सकते हैं। चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो process costing यानी कि प्रक्रिया लागत में आप लोग जानते होंगे कि जो भी प्रोडक्ट बनाया जा रहा होता है वो कई प्रोसेस से होकर के गुजरता है। तो एक प्रोसेस का जो क्लोजिंग स्टॉक होता है वो नेक्स्ट प्रोसेस के लिए क्या हो जाता है, ओपनिंग स्टॉक बन जाता है, और लास्ट वाली जो प्रोसेस होती है वो हो जाती है फिनिश गुड्स बन जाता है। तो इसमें डेबिट और क्रेडिट दो साइड होते हैं। आइए देखते हैं, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है कि यहाँ पर तीन आपका प्रोसेस दे रखी है, पी क्यू और आर। तो पहली प्रोसेस का मैं आपका जो पी है उसमें बता दिया है कि रॉ मटेरियल इंट्रोड्यूस्ड यूनिट्स 2000 के दे रखे हैं। उसके बाद आपकी ये बता रखा है कि कच्ची सामग्री की क्रय लागत प्रति इकाई कितनी थी, अन्य सामग्री के प्रत्यक्ष व्यय दे रखे हैं, प्रत्यक्ष श्रम दे रखा है, प्रत्यक्ष व्यय है, सामान्य हानि है। नॉर्मल लॉस यहाँ पर आपको बता दिया है कि कितना हर प्रक्रिया में कितना हुआ है, एट परसेंट, फाइव परसेंट और टू परसेंट। और अब उसके बाद आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस दे रखे हैं एक साथ ट्वेल्व थाउजेंड के, और रेशियो बता दिया है कि किस रेशियो में उसे बांटा जाएगा। तो आइए देखते हैं कि इसे हम कैसे सॉल्व करते हैं। पहले फॉर्मेट बना लेंगे, उसके बाद आपका क्या जाता है, दो कॉलम बनेंगे, एक यूनिट्स का होगा, दूसरा अमाउंट का हो जाएगा। तो क्वेश्चन में आपके रॉ मटेरियल कितना था, टू थाउजेंड दे रखा था, एट रुपीज़ ट्वेंटी फाइव, मल्टीप्लाई कर दीजिए, अमाउंट आ जाएगा। मटेरियल डाल लेंगे जो और दे रखे थे, डायरेक्ट वेजेस आ जाएगा, डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस निकालने के लिए आपका रेशियो दे रखा था ट्वेल्व, ट्वेल्व थाउजेंड टोटल है अमाउंट, उसके बाद रेशियो दे रखा है। तो रेशियो निकालते टाइम क्या करते हैं, जितने भी दे रखा होता है उसको टोटल ऐड कर लेते हैं, तो वो हो जाएगा ट्वेल्व, और आ जाएगा जो प्रोसेस पी का था फाइव, उसको डिवाइड कर देंगे ट्वेल्व से, उसके बाद मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से, तो कितना निकल के आएगा, फाइव थाउजेंड आ जाएगा। उसके बाद आपके क्वेश्चन में बता रखा था कि एट परसेंट का क्या हुआ है, नॉर्मल लॉस हुआ है। तो जो टू थाउजेंड की यूनिट्स दे रखी थी उसमें से एट परसेंट हम निकालेंगे तो कितना आएगा, वन सिक्सटी, वो जाएगा यूनिट्स में, अमाउंट में कुछ आपका नहीं आएगा। उसके बाद जितना भी डिफरेंस आएगा डेबिट साइड का टोटल कर लेंगे, क्रेडिट का कर लेंगे, डेबिट में से क्रेडिट लेस कर देंगे, जितना भी आएगा हमारा वो क्या हो जाएगा, नेक्स्ट प्रोसेस में ट्रांसफ़र हो जाएगा। नेक्स्ट प्रोसेस यानी कि प्रोसेस क्यू का अकाउंट बनाएंगे। इसमें सबसे पहले हम क्या डालेंगे, जो प्रोसेस में हमारा जो प्रोसेस पी से हमने ट्रांसफ़र किया था प्रोसेस क्यू में मटेरियल सबसे पहले वो पड़ जाएगा। उसके बाद जो आपका मटेरियल दे रखा था अदर वाला वो आएगा, फिर डायरेक्ट वेजेस आएंगे, डायरेक्ट एक्सपेंसेस आएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जैसे कि हमने पहले निकाले थे इसी तरह से इसमें भी निकाल लेंगे। उसके बाद आपका इसमें दे रखा था फाइव परसेंट लॉस है, तो फाइव परसेंट किस पे निकालेंगे, जो अब हमारे पास यूनिट्स आई हैं वन थाउजेंड एट हंड्रेड फोर्टी यानी कि अठारह सौ चालीस यूनिट्स जो अब हैं उसका ही हम फाइव परसेंट निकालेंगे, कितना आएगा नाइन्टी टू, अमाउंट में कुछ नहीं आएगा। फिर जो भी आपका बैलेंस निकल करके आएगा, डेबिट बड़ा होगा क्रेडिट छोटा होगा, बैलेंस जो होगा वो क्या होगा, नेक्स्ट प्रोसेस में ट्रांसफर हो जाएगा, जो कि हो जाएगी प्रोसेस are.
और पर यूनिट निकालने के लिए जितने भी आपके अमाउंट टोटल आया था चौरानबे हज़ार तीन सौ बानबे और अमाउंट में क्या आ जाएगा अब सत्रह सौ अड़तालीस, डिवाइड कर देंगे, कितना निकल के आ जाएगा पर यूनिट फिफ्टी फोर। उसके बाद हमारा प्रोसेस आर अकाउंट बनेगा। सबसे पहले वही आ जाएगा प्रोसेस क्यू से जो हमने ट्रांसफ़र किया था सबसे पहले वो डाल लेंगे, फिर मटेरियल आ जाएगा, डायरेक्ट वेजेस, एक्सपेंसेस और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। फिर नॉर्मल लॉस में यहाँ पर टू परसेंट दे रखा था, तो जो अब आपकी निकल के यूनिट्स आई हैं एक हज़ार सात सौ अड़तालीस, इसका हम दो परसेंट निकालेंगे तो यूनिट्स कितनी आ जाएंगी थर्टी फाइव। उसके बाद जो हमारा डेबिट साइड बड़ा होगा, क्रेडिट छोटा होगा, जो डिफरेंस होगा, अब यहाँ पर क्या लिखेंगे बाई फिनिश स्टॉक, तो कितना आएगा एक हज़ार सात सौ तेरह और उधर आपका अमाउंट आ जाएगा। इसमें हम पर यूनिट निकालने के लिए क्या करेंगे, जो आपका अमाउंट आया है और जो यूनिट्स हैं उसको डिवाइड कर देंगे, आ जाएगा रुपीज़ सिक्सटी एट पर यूनिट। तो इस तरह से आपके तीनों अकाउंट बन जाएंगे। देखना आपने कितना इजी था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी ईजी भी है, इसे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है उसमें आपको तीन चीज़ें बनानी है, प्रोसेस अकाउंट है, अबनॉर्मल वेस्टेज अकाउंट है और नॉर्मल वेस्टेज अकाउंट है। आपने पढ़ा होगा कि नॉर्मल वेस्टेज तो इजी होता है, लेकिन कहीं कहीं पर अब नॉर्मल वेस्टेज भी होता है, तो उसको कैसे निकालते हैं, उसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, वहाँ वही इसमें आपको बताना है। क्वेश्चन है कि दो सौ इकाइयों की सामग्री लागत चार हज़ार रुपये है, प्रत्यक्ष श्रम की पंद्रह सौ है व अन्य व्ययों की पाँच सौ है। उत्पादन प्रक्रिया में सामान्य क्षय जो नॉर्मल वेस्टेज है वो टेन परसेंट का है, जो कि बाज़ार में पंद्रह रुपये प्रति इकाई बिकता है। तो यहाँ पर बताया है कि जो नॉर्मल वेस्टेज है उसकी जो सेलिंग प्राइस है वो फिफ्टीन रुपीज़ है। इससे पहले के क्वेश्चन में आपने देखा था कि जो नॉर्मल वेस्टेज था उसका कोई भी अमाउंट नहीं मिल रहा था, लेकिन यहाँ पर पंद्रह रुपये पर यूनिट के अकॉर्डिंग मिल रहा है। उसके आगे क्वेश्चन कह रहा है कि लेकिन विभाग की लापरवाही के कारण केवल एक सौ पचास इकाइयाँ ही उत्पादित की गईं, यानी कि दो सौ इकाइयाँ की शुरुआत की गई थी, लेकिन जो बन के आउटपुट आया है वो एक सौ पचास इकाइयों का ही आया है। यानी यहाँ पर क्या है, अब नॉर्मल वेस्टेज भी है, तो आपको उसे निकालना है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं। इसमें मटेरियल आपके क्वेश्चन में ही दे रखा था, यूनिट्स में टू हंड्रेड का आ जाएगा, अमाउंट कितने का आ जाएगा फोर थाउजेंड का। फिर डायरेक्ट लेबर भी क्वेश्चन में दे रखा था, अदर एक्सपेंसेस भी बता रखे हैं। एक आपका जो डेबिट साइड है पूरा क्वेश्चन में दे रखा है। अब हम आते हैं क्रेडिट साइड की तरफ। तो सबसे पहले जो डालेंगे नॉर्मल वेस्टेज कितना दे रखा है टेन परसेंट का, तो जो आपका टू हंड्रेड यूनिट्स है उसका टेन परसेंट निकालेंगे कितना आएगा ट्वेंटी यूनिट्स, और वैल्यू कितनी दे रखी थी पंद्रह पर यूनिट सेल किया गया है, तो हम इसमें बीस से में पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा थ्री हंड्रेड हो जाएगा, अमाउंट के कॉलम में आ जाएगा। फिर अब आते हैं, अब जो क्वेश्चन कह रहा था आपका by cost of production, cost of production कितना का हुआ है वन फिफ्टी यूनिट्स का हुआ है, और जो आपका नॉर्मल वेस्टेज था वो बीस यूनिट का था, तो बीच का जो डिफरेंस हो जाता है वो हो जाएगा हमारा अब नॉर्मल वेस्टेज का। तो जो थर्टी आपके यूनिट्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं अब नॉर्मल वेस्टेज के। अब यहाँ पर हमें इसकी निकालनी है कि इसकी लागत कितनी आई है, तो इसकी लागत निकालने के लिए क्या करना है, तो यहाँ पर हमें ये तो पता चल गया कि कितने यूनिट्स थी जो कि अब नॉर्मल वेस्टेज हुआ था, लेकिन अब हमें ये दिखा देखना है कि उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, कितना अमाउंट आएगा अब नॉर्मल वेस्टेज का। तो उसको निकालने के लिए सबसे पहले हम ये देखेंगे दो सौ यूनिट हमने बनाए थे, इसमें से हमारे बीस यूनिट क्या था सामान्य क्षय हो गया, यानी कि नॉर्मल वेस्टेज हो गया। तो अब हमारे पास कितने यूनिट्स बचे वन एटी यूनिट्स बचे। तो वन एटी यूनिट्स जो हमारे पास बचे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी कॉस्ट कितनी आ रही है, तो उसकी कॉस्ट निकालने के लिए क्या करेंगे, जो हमारा इधर साइड का अमाउंट का टोटल है डेबिट का वो छः हज़ार है और क्रेडिट का तीन सौ, क्योंकि हमने सेल कर दिया तीन सौ का, तो तीन सौ को हम लेस कर देंगे, कितना आ जाएगा हमारा सत्तावन सौ, यानी कि फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड। अब नॉर्मल वेस्टेज की कॉस्ट क्या करेंगे, जो 5700 है उसे 180 से डिवाइड करेंगे और 30 जो उसकी यूनिट्स है अब नॉर्मल वेस्टेज की उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। कितनी निकल के आ जाएगी हमारे पास, जो कॉस्ट आएगी निकल के आएगी 950। तो यही हो जाएगी अब नॉर्मल वेस्टेज की वैल्यू 950। अब बाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालने के लिए क्या करना है, सेम वैसे ही करेंगे, जो सत्तावन सौ हमारी निकल के कॉस्ट आई है उसे 150 से मल्टीप्लाई और 180 से डिवाइड कर देंगे तो निकल के कितनी आ जाएगी 4750। तो हो जाएगा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो इस तरह से हमारा प्रोसेस अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद अब नॉर्मल वेस्टेज अकाउंट बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम जो प्रोसेस अकाउंट में निकल के आई थी उसे लिखेंगे टू प्रोसेस अकाउंट 30 यूनिट्स और उधर हो जाएगा अमाउंट 950। उसके बाद बाई कैश अकाउंट में सेल ऑफ स्क्रैप, क्योंकि आपको क्वेश्चन में बताया हुआ था कि जो नॉर्मल वेस्टेज है वो पंद्रह रुपये प्रति इकाई पर बिक जाता है, तो यहाँ पर हम यही मान लेंगे कि जो नॉर्मल वेस्टेज है उसको भी फिफ्टीन रुपीज़ पर उसका सेल ऑफ स्क्रैप हुआ है, यानी फिफ्टीन रुपीज़ ईच। तो यहाँ पर आपका जो मल्टीप्लाई होकर आएगा 450, उसके बाद जो बैलेंस आएगा उसे ट्रांसफ़र कर देंगे by costing profit and loss account में। तो इस तरह से अब नॉर्मल वेस्टेज अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद हम बनाएंगे नॉर्मल वेस्टेज अकाउंट। वही प्रोसेस सेल अकाउंट में आपका कितना आया था निकल के, टू प्रोसेस अकाउंट हो जाएगा 20 और अमाउंट में आ जाएगा 300। पूरा पूरा बाई कैश अकाउंट क्योंकि सेल हो गया था तो उसमें सेल में चला जाएगा। तो इस तरह से आपका नॉर्मल वेस्टेज अकाउंट बन जाएगा। देखा आपने कितना आसान था। इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट है वो निकालना होती है अब नॉर्मल वेस्टेज की वैल्यू जो कितनी निकल करके आई है। आई होप आपके समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको अच्छे से समझ लीजिएगा। इस क्वेश्चन में फिनिश्ड स्टॉक की वैल्यू दे रखी है, आपको ये निकालना है कि ओपनिंग स्टॉक कितना था। इस क्वेश्चन में आपको बता रखा है कि तीन प्रोसेस हुई थी जिसमें कि नॉर्मल वेस्टेज जो था वो टेन परसेंट, फाइव परसेंट और एट परसेंट तीनों प्रोसेस का अलग अलग दे रखा है। और फ्रेश गुड्स आपकी यानी कि जो तैयार माल है वो कितनी इकाइयाँ दे रखी हैं, तीन हज़ार नौ सौ तैंतीस। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है ओपनिंग स्टॉक कितना था। और साथ ही बता रखा है कि किसी भी तरह का कोई भी अबनॉर्मल वेस्टेज या प्रॉफिट नहीं हुआ है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे निकालते हैं। तो इस क्वेश्चन में हम ये मान लेते हैं सबसे पहले कि जो प्रोसेस वन थी उसमें जो स्टार्ट हुआ था वो हुई थी हंड्रेड यूनिट्स से। तो यहाँ पर उसके बाद हम हंड्रेड यूनिट्स ले लेंगे, तो उसके बाद हम लेस जो करेंगे तो पहला वेस्टेज आपको प्रोसेस वन में हुआ था वो हुआ था टेन परसेंट का, तो हंड्रेड से आपका टेन परसेंट जो लेस होगा तो कितना आ जाएगा नाइन्टी यूनिट्स। उसके बाद आपका नेक्स्ट जो प्रोसेस थी प्रोसेस सेकंड, उसमें हुआ था फाइव परसेंट का वेस्टेज, तो नाइन्टी का फाइव परसेंट जब निकालेगा तो फोर पॉइंट फाइव आ जाएगा, उसको हम लेस कर देंगे तो अब कितना हमारा आया जो थर्ड प्रोसेस में आया था ओपनिंग स्टॉक वो हो जाएगा एटी फाइव पॉइंट फाइव यूनिट्स। उसके बाद उसमें कितना आपका दे रखा था, उसमें दे रखा था एट परसेंट का वेस्टेज, तो एट परसेंट अब उसमें से हम लेस कर देंगे तो अब हमारा जो फिनिश्ड स्टॉक निकल करके आ जाएगा वो उसकी यूनिट्स कितनी आएंगी seventy eight point six six units. तो यहाँ पर आपने स्टार्ट कितने यूनिट से किया था, हंड्रेड से किया था, और जो बन के फिनिश्ड स्टॉक आया वो कितने का आया seventy eight point six six units का। तो इस तरह से हम ये मान लेंगे कि if finished stock is one तो इनिशियल यूनिट्स कितनी हो जाएंगे hundred upon seventy eight point six उसके बाद इसकी वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, hundred upon seventy eight point six six into जो आपका फिनिश स्टॉक निकल करके अब आया था एक्चुअल में वो हो जाएगा three thousand nine hundred thirty three. उसके बाद इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, फाइव थाउजेंड यूनिट्स आ जाएगा। तो यहाँ पर हम अज्यूम सबसे पहले करेंगे हंड्रेड यूनिट्स को, उसके बाद हम आंसर को निकालते चले जाएंगे। एक बार यूनिट्स हमारी निकल के आ जाएंगी, उसके बाद हम उसे वैसे ही सॉल्व कर लेंगे। आई होप आपके समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आपको रिकंसिलेशन स्टेटमेंट का जो important questions हैं वो बताएंगे कि लागत लेखों का वित्तीय लेखों से समाधान जो चैप्टर है आपका, उसमें कौन से क्वेश्चंस ऐसे हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आ सकते हैं। अगर थ्योरी क्वेश्चंस पर भी आप वीडियो चाहते हैं कि थ्योरी क्वेश्चंस कौन से इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो मुझे कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.